Hello friends, Competition Community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं environment and science and technology के कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन स्क्रीन पे देख रहे हैं, प्रवासी पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? When is migratory bird day celebrated. अब आप सोच रहे हैं ये कौन सा डेट है, इसको तो हमने नहीं पढ़ा है। तो फ्रेंड्स याद रखिएगा, प्रवासी पक्षी दिवस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए या किसी भी स्टेट गवर्नमेंट के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट डे होता है। आपको पता होगा छत्तीसगढ़ में भी यहाँ पे प्रवासी पक्षियों को जो है उसके आवास बनाने के लिए क्या है, राज्य सरकार का प्रोत्साहन है। ठीक है, तो वैसे ही देखते हैं कि पूरे भारत में भी देखते हैं, जैसे कि चिल्का लेक है, भरतपुर बर्ड सेंचुरी वगैरह है राजस्थान का, है ना, चिल्का लेक उड़ीसा का। तो वहाँ पे भी क्या है, विदेशी पक्षियाँ जो है माइग्रेट करके आते हैं, यहाँ पे अपना ब्रीडिंग करते हैं, यहाँ पे अपना प्रजनन करते हैं, उसका जो है, आ, उसके कारण जो है जैव विविधता बढ़ती है। तो कौन से डे को मनाया जाता है, प्रोत्साहन दिया जाता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी और इंटरनेशनल लेवल पे भी इसे प्रोत्साहन दिया जाता है। 18 अप्रैल, 2 मई, 22 मार्च या 12 मई। तो याद रखिएगा इसका इंपॉर्टेंट ये ईयर है और एक इंपॉर्टेंट डेट है, ये याद रखिएगा। 12 मई को प्रतिवर्ष जो है मनाया जाता है प्रवासी पक्षी दिवस। आई होप ये क्लियर है सभी को। ठीक है, बाकी अब 22 मार्च और वो 18 अप्रैल 2 मई के डेट हम पहले प्रीवियस स्लाइड में डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, तो दो म-, बारह मई जो है इसका राइट आंसर है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। भारत में अम्ल वर्षा सर्वप्रथम कहाँ देखा गया था? तो अम्ल वर्षा सबसे पहले 1974 में मुंबई में देखा गया था, ये याद रखिएगा। ठीक है, अम्ल वर्षा बेसिकली किसके कारण होती है? S two S O four और एच एन ओ थ्री के कारण होती है, है ना, सल्फ्यूरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल, और एक और अम्ल होता है एच टू सी ओ थ्री, वो है कार्बोनिक अम्ल, इसके कारण भी होती है, लेकिन ये कमजोर प्रकार का अम्ल है, तो मुख्यतः ये दोनों के कारण होता है, तो मुंबई में देखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, द्वितीयक प्रदूषक का उदाहरण है, एग्जाम्पल ऑफ सेकेंडरी पॉल्यूटेंट। द्वितीयक प्रदूषक ये हो, वो होते हैं जो प्राथमिक प्रदूषक के साथ रिएक्शन करके एक नए प्रकार का प्रदूषक बनाते हैं। जैसे कि यहाँ पे एस ओ थ्री है, है ना, सल्फर डाइऑक्साइड निकलता है फैक्ट्रियों से, है ना, ये प्राइमरी पॉल्यूटेंट है। फिर एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन के साथ क्या करेगा, ये रिएक्शन कर लेगा। तो जैसे कि एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर लेगा तो क्या बनाएगा, ये बनाएगा आपका सल्फर डाइऑक्साइड। ठीक है, सल्फर डाई, सल्फर ट्राईऑक्साइड बनाएगा। ठीक है, S O two plus O two फिर सल्फर ट्राईऑक्साइड बन जाएगा। तो ये द्वितीयक प्रदूषक है, है ना। तो ये देखो प्राथमिक प्रदूषक है, ये किसी बाहरी एजेंट या कोई भी एक्सटर्नल एजेंट के साथ रिएक्शन कर किया और इस प्रकार द्वितीयक प्रदूषक बनाया। उसके बाद देखते हैं नाइट्रिक अम्ल। तो नाइट्रिक अम्ल का स्टोरी भी सेम है, है ना। वायुमंडल में क्या मौजूद है भाई, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड एन ओ टू, है ना। तो वायुमंडलीय जलवाष्प के साथ क्रिया करेगा और ये नाइट्रिक अम्ल बना देगा। ठीक है, तो एच एन ओ थ्री बना देगा। तो ये भी क्या द्वितीयक प्रदूषक है। ठीक, तो ये क्या प्राथमिक प्रदूषक था, जल के साथ रिएक्शन किया, सेकंड बनाएगा। स्मग में भी वैसे ही चीज़ें हैं। स्मग में भी क्या है, एक जुड़ जाता है, स्मो, जो है ओजोन के साथ भी रिएक्शन कर लेता है। स्मग भी बहुत खतरनाक होता है, सांसों के द्वारा अंदर चली जाती है तो आपका रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो जाता है, सांस से संबंधित बीमारियां प्रॉब्लम हो जाती है। तो याद रखना तीन है तो उपरोक्त सभी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इटाई इटाई रोग का कारण क्या है? इटाई इटाई रोग का कारण क्या है? देखिए यहाँ पे दिया हुआ है लेड, यहाँ पे दिया हुआ है आर्सेनिक और तीसरा दिया हुआ है मरकरी। तो लेड के कारण जो होता है इटाई इटाई डिसीज होता है, याद रखिएगा ये डिसीज होता है, ये रोग होता है। आर्सेनिक के कारण होता है black foot disease, black foot रोग होता है। अब ये क्यों पढ़ रहे हैं, देखिए ये सभी पॉल्यूटेंट है, प्रदूषक है, है ना। तो environment में ये डिसीज होता है जो वो जल स्रोत में मिल जाता है, उसको आप पीते हैं तो पीने के बाद आपके बॉडी में चला जाता है, इस टाइप से प्रॉब्लम आती है। मरकरी का हमने देख ही लिया था पिछली क्लासेस में, मिनी माटा है ना, मिनी माटा, ठीक है। तो इसमें क्या देखेंगे, क्या आंसर हो जाना चाहिए, ए राइट आंसर होना चाहिए, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। प्रदूषित पानी में बीओडी की मात्रा होती है, है ना। बीओडी क्या है, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। एग्जाम में भी ऐसे ही पूछा जाता है, है ना, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड या जैविक ऑक्सीजन मांग, ठीक है। तो देखिए किसी भी जल स्रोत में, है ना, जल प्रदूषण का क्वेश्चन है, किसी भी जल स्रोत में जितना ज़्यादा ऑक्सीजन घुला हुआ है वो पानी उतना अच्छा माना जाता है। जैसे कि 8 मिलीग्राम पर लीटर अगर घुला हो, क्या है, ऑक्सीजन की मात्रा, ठीक है, तो ये अच्छा पानी माना जाएगा। 8 के बाद 9, 10, 11, जितना अच्छा ज़्यादा घुलेगा उतना अच्छा पानी गिना माना जाएगा। तो इसे हम कहते हैं डिजॉल्व ऑक्सीजन, घुलित ऑक्सीजन कहते हैं। अब घुलित ऑक्सीजन क्या होता है, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड के व्युत्क्रम अनुपाती होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू होता है। तो घुलित ऑक्सीजन जितना ज़्यादा होगा वो पानी उतना अच्छा माना जाएगा। जैसे 8 है तो 10, 11, 12 इस टाइप से हो रहा है तो उतना अच्छा माना जाएगा। मतलब बीओडी उतना कम लेगा। बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, ऑक्सीजन की डिमांड हो रही है उसके एनिमल प्लांट वहाँ पे जो मौजूद हैं, है ना। तो फिलहाल मान के चलिए कि डीओ ज़्यादा बढ़ेगा तो बीओडी घटेगा। तो इसमें हम देख रहे हैं प्रदूषित पानी, तो प्रदूषित पानी का डीओ तो कम होता है भाई, तभी तो प्रदूषित होगा। ऐसे 8 से आप क्या करो, 6, 5, 4, 3 इस टाइप उतरते चलो, ऑक्सीजन की मात्रा कम करते चलो तो वो क्या हो जाएगा, उतना प्रदूषित होते चलेगा। तो अगर डिजॉल्व ऑक्सीजन कम है तो वो प्रदूषित पानी है, तो प्रदूषित पानी का डीओ कम है तो बीओ क्या, बीओडी क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, B is the right answer. Clear हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कोरल रीफ प्रवाल भित्ति का सबसे बड़ा क्षेत्र है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। तो यहाँ पे देखिए प्रवाल भित्ति क्या होता है, मैंने पहले भी बता दिया था। प्रवाल भित्ति कोरल रीफ दो चीजों से मिलके बना होता है, एक है कोरल प्लस दूसरा है जूजैंथिली। तो जूजैंथिली दो चीजों से मिलके बना होता है। कोरल क्या है? कोरल एक एनिमल है और जूजैंथिली क्या है? एक शैवाल है, ठीक है। ये क्या है? एक शैवाल है, ठीक है, और ये एक क्या है? जंतु है। दोनों मिलके क्या करते हैं? सिम्बायोटिक रिलेशन बनाते हैं, दोनों एक साथ जीवन यापन करते हैं। ये भोजन बनाएगा और ये उसको आवास देगा, ठीक है। इस कारण उनकी लाइफ साइकिल चलते रहती है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जैव विविधता के सबसे घने क्षेत्र माने जाते हैं समुद्र में, ठीक है, क्योंकि गहरे समुद्र में ज़्यादा डाइवर्सिटी ना हो, नहीं होती है ना, लेकिन क्योंकि वहाँ सनलाइट नहीं पहुँच पाती। लेकिन जो गहरा सा थोड़ा ऊपर चले जाओगे और थोड़ा सा आप मध्यम या फिर सतही क्षेत्रों में जाओगे और खासकर तटीय क्षेत्र के पास वाले स्थिति में जूजैंथिली मिलता है, जहां पे टेम्परेचर 21 डिग्री सेल्सियस आसपास हो, वो बहुत अच्छा माना जाता है, ठीक है। तो ये किसके लिए? जूजैंथिली के लिए। तो कहाँ पे सबसे ज़्यादा है, है ना, कच्छ की खाड़ी है। अच्छी बात देखो, चार ऑप्शन दिया हुआ है, भारत के चारों ऐसे क्षेत्र हैं जहां पे प्रवाल भित्ति के बड़े-बड़े भंडार हैं। कच्छ की खाड़ी में भी मिलती है, मन्नार की खाड़ी में भी मिलती है, अंडमान निकोबार में मिलता, लक्षद्वीप में भी मिलता है। तो याद रखिएगा सबसे ज़्यादा 90% अकेला कहाँ मिलता है? अंडमान निकोबार क्षेत्र में मिलता है, इसलिए जैव विविधता वहाँ पे बायोडाइवर्सिटी ज़्यादा है। क्लियर हो गया? तो C is the right answer. ठीक, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व देखते हैं। नामदफा का अरुणाचल प्रदेश में, जिम कार्बेट उत्तराखंड में है, नागार्जुन सागर श्रीशैलम क्या है आपके आंध्र प्रदेश में है, ठीक है, बोर महाराष्ट्र में है। तो नागार्जुन सागर श्रीशैलम सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है, है ना। बोर सबसे छोटा टाइगर रिजर्व है, जिम कार्बेट सबसे फर्स्ट टाइगर रिजर्व है, ठीक है। और नामदफा ऊंचाई पर पाए जाने वाला टाइगर रिजर्व है। टाइगर रिजर्व जानते हैं, प्रोजेक्ट टाइगर भारत में 1973 में स्टार्ट हुआ था, उसके बाद जगह जगह पे टाइगर की संख्या बढ़ाने के लिए हमने टाइगर रिजर्व जैसा कंसेप्ट लाया, ठीक है, और इसके बाद इसमें काफ़ी सफलता भी मिली, ठीक। तो आपका सी आंसर हो गया। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। ठोस अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2016 के अनुसार गीला कचरा को किस बॉक्स में रखा जाता है? लाल, हरा, नीला, सभी, है ना। बहुत आसान सा क्वेश्चन है। घर घर में जो कचरे कलेक्शन होते हैं, खासकर म्यूनिसिपल रीजन में, जहाँ पे हम शहरी क्षेत्रों में, है ना, इसमें देख रहे हैं, तो प्रत्येक घर में जो कचरा कलेक्शन होता है, तो आप सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट नियम 2016 के हिसाब से, है ना, यहाँ पे जो गीला कचरा होता है, जैसे कि वेजिटेबल्स के टुकड़े वगैरह हो गया, है ना, सब्जियों के छिलके वगैरह हो गए, जो भी है कि गीला कचरा को हमेशा याद रखिएगा हरा बॉक्स में रखा जाता है। नीला बॉक्स में क्या है, सूखा कचरा को रखा जाता है। रेड में क्या है, आपके आ, जो खतरनाक अपशिष्ट होते हैं उनको रखा जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी हो जाएगा। क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे क्या है, वायु गुणवत्ता सूचकांक में कितने प्रदूषणकारी तत्वों को शामिल किया जाता है? ठीक है, तो सात आठ नौ दस, ठीक है, याद रखिएगा इसका आंसर क्या है, आठ है। तो ये जो आठ है इस प्रकार देखते हैं क्या क्या होंगे, तो आपको यहाँ पे लिख लेना है, इस प्रकार यहाँ पे लिख लेते हैं। चलिए, जैसे कि ये जो आठ प्रमुख पॉल्यूटेंट है इसको हम रखते हैं, इसको हम रखते हैं ए क्यू आई में, ए क्यू आई में, ठीक है। तो इसमें जो आठ हैं, मैं चेंज कर लेता हूँ इसमें। तो देखिए जो आठ हैं इसमें सबसे पहले देखो सल्फर डाइऑक्साइड को लिया जाता है, है ना। उसके बाद देखते हैं नाइट्रोजन डाइऑक्साइड को लिया जाता है, का, कार्बन मोनोऑक्साइड को लिया जाता है, है ना। उसके बाद ओजोन को भी लिया जाता है। इसके बाद देखते हैं चार हो गए आपके। उसके बाद लिखते हैं अमोनिया को लिया जाता है, एन एस थ्री को लिया जाता है। उसके बाद देखते हैं एक और इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है, उसका नाम है लेड, ठीक है, तो लेड को लिया जाता है, है ना। उसके बाद देखते हैं कणिकीय पदार्थ पर्टिकुलेट मैटर 2.5 और पर्टिकुलेट मैटर 10, ठीक है, यानी कणिकीय पदार्थ का आकार के हिसाब से वो 10 है और छोटा सूक्ष्म है तो 2.5 है। तो ये है आपके one two three four five six seven eight, ठीक है। तो आपके यहाँ पे हो गए आठ प्रकार के पॉल्यूटेंट। ये एयर क्वालिटी इंडेक्स से किसी भी क्षेत्र में अगर देखते हैं प्रदूषण ज़्यादा है कम है तो इन्हीं आठों कारकों को क्या है मेजरमेंट किया जाता है। चाहे आप रायपुर की बात करें, बिलासपुर की बात करें, दिल्ली की बात करें, कोलकाता की बात करें, सभी में ये आठ ही चीज़ों को क्या है आ, जो है इसको मापा जाता है गुणवत्ता के हिसाब से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन ऑफ environment सेक्शन। यहाँ पे दिया हुआ है कोप 26 शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? Rio de Janeiro, New York, Geneva, Glasgow. तो ये रिसेंटली ऑलरेडी हो चुका है, है ना। ग्लासगो में हुआ था कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 26 की मीटिंग, है ना, जो बेसिकली क्या है जलवायु परिवर्तन सम्मेलन इसे कहा जाता है, जलवायु परिवर्तन सम्मेलन, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ग्लासगो हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, अब हम environment सेक्शन की ओर मूव करते हैं। तो राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? चौदह दिसंबर, तीन मई, बीस मार्च या बारह मई, ठीक है। तो अब बारह मई तो आज पढ़ ही चुके हैं, वो उससे संबंधित है, आपके जो प्रवासी पक्षी दिवस से संबंधित है, है ना। तो ये इसका आंसर है चौबीस दिसंबर प्रतिवर्ष क्या है राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है, नेशनल energy कंजर्वेशन डे, ठीक है, इस प्रकार याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं, technology का नोबेल पुरस्कार विजेता है, तो नोबेल पुरस्कार विजेता है सी वी रमन सर।
हरगोविंद खुराना, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर और सभी। आपको पता है भारत में जो नोबेल पुरस्कार विजेता हैं विज्ञान के क्षेत्रों में, इन तीनों का नाम बहुत ही गर्व के साथ लिया जाता है। ठीक है, सीवी रमन साहब ने रमन प्रभाव की खोज की थी, इसलिए इनको नोबेल पुरस्कार मिला था। हरगोविंद खुराना, खुराना साहब ने जेनेटिक कोड या आनुवांशिक कोड की खोज की थी, है ना। तो बेसिकली जेनेटिक्स के सेक्टर में इनका जो है कंट्रीब्यूशन के कारण इनको दिया जाता है। सुब्रमण्यम साहब जो है ना एक एस्ट्रोफिजिस्ट थे, ठीक है। चंद्रशेखर कांस्टेंट जो है, जो इसमें हम देखते हैं तारों की आयु भी ज्ञात कर सकते हैं, उसकी दूरी भी ज्ञात कर सकते हैं, है ना। तो चंद्रशेखर कांस्टेंट, चंद्रशेखर नियतांक का जो है उन्होंने खोज किया था। तो इसका आंसर क्या हो जाना चाहिए, डी होना चाहिए, ठीक है। तो D is the right answer. Next question move करते हैं, है ना। भू स्थिर उपग्रह घूमता है, है ना। जियो स्टेशनरी जो सैटेलाइट होते हैं वो कहाँ घूमते हैं? किसी भी ऊंचाई पर नहीं, किसी भी ऊंचाई पर नहीं होते भाई। ये जो पृथ्वी होती है ना, पृथ्वी के ऊपर अगर आप देखते हैं एक निश्चित ऊंचाई पर क्या होते हैं, अलग-अलग ऊंचाई पर क्या है सैटेलाइट छोड़े जाते हैं। तो भूस्थिर उपग्रह जियो स्टेशनरी और जो सैटेलाइट होते हैं वो सामान्यतः एक निश्चित ऊंचाई पर छोड़े जाते हैं। और यदि हम देखेंगे तो इसमें एक होता है जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट, भूतुल्यकालिक कक्षा, जो 36,000 किलोमीटर की निश्चित हाइट पर होते हैं। तो भूस्थिर उपग्रह क्या है, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट क्या है, एक निश्चित ऊंचाई पर इक्वेटर के ऊपर 36,000 किलोमीटर की हाइट पर छोड़े जाते हैं, ठीक है। तो किसी भी ऊंचाई पर रॉन्ग हो जाएगा, स्थिर ऊंचाई पर यानी कांस्टेंट हाइट पर, तो बी इसका राइट आंसर है, ठीक है। ध्रुवों के ऊपर कौन सा छोड़ा जाता है, पोलर सैटेलाइट छोड़े जाते हैं, ध्रुवीय उपग्रह छोड़े जाते हैं, ठीक है। और डी इसका रॉन्ग आंसर है, तो बी इसका राइट आंसर है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं। निम्न में से कौन सा सार्क सैटेलाइट कहलाता है? सार्क जानते हैं, सार्क वो फिश वाला सार्क नहीं है, S A A R C, ठीक है, South Asian Association for Regional Cooperation, Dakshesh भी कह दिया जाता है, भारत के पड़ोसी राज्यों देशों का एक समूह है कह सकते हैं। तो भारत ने क्या एक सैटेलाइट छोड़ा जिसमें कि भारत के आसपास, जैसे ये भारत का मैप है ना, तो भारत के मैप में अगर हम देखेंगे तो मैप के बाद क्या है, अगर हम इसके आसपास जितने भी कंट्री हैं, चाहे इधर वाले कंट्री हो, इधर वाले कंट्री हो, नीचे वाले कंट्री हो, तो जो सार्क मेंबर को हमने सर्विसेज दिया एक सैटेलाइट छोड़ के, जिसके कारण हमारा इंटरनेशनल रिलेशन जो है अच्छा होगा, तो उस सैटेलाइट का नाम है जी सैट नाइन, ठीक है, याद रखिएगा, एक इसे सार्क सैटेलाइट भी कहा जाता है, ठीक है, 2017 में छोड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ईंधन और ऑक्सीकारक जो क्रायोजेनिक ईंधन में प्रयोग होता है, ये थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है लेकिन फिर भी मैं आप लोगों के लिए लिया हूं। भारत के पास एक ऐसा इंजन है जो सबसे पावरफुल इंजन है, उसका नाम है क्रायोजेनिक इंजन, जो बेसिकली सैटेलाइट और किसमें छोड़ा जाता है, सैटेलाइट और आपके, आ, जो मिसाइल वगैरह में यूज किया जाता है। तो वो क्या है आपका देखता है लिक्विड नाइट्रोजन ऑक्सीजन। देखो हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन कहा जाता है, लेकिन हाइड्रोजन का अस्तित्व तब तक है जब वहां पे ऑक्सीजन मौजूद हो, ठीक है, तभी वो जल सकता है, क्योंकि आपको पता है ऑक्सीजन जलाने के लिए हेल्पफुल होता है। तो पहले ऑप्शन में देख लो क्या क्या है, हाइड्रो, यहाँ पे पहला वाला तो गलत हो गया, नाइट्रोजन हो गया, तो दूसरा देखते हैं हाइड्रोजन और नाइट्रोजन, ये भी गलत हो गया। उसके बाद देखते हैं क्या है, hydrogen plus oxygen, yes C is the right answer. तो हाइड्रोजन को क्या करते हैं, माइनस, यहाँ पे लिख देता हूँ minus two fifty degree, two fifty three degree Celsius पे, और ऑक्सीजन को minus one eighty three degree Celsius पर क्या है, हम क्या करते हैं, क्रायोजेनिक इंजन में उसे उपयोग करते हैं, ठीक है। तो C is the right answer. आप भले इसे याद ना भी करें, ये याद रहना चाहिए, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन यूज होता है, ये फ्यूल है, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं आपका, भारत का पहला साउंडिंग रॉकेट का नाम है। साउंडिंग रॉकेट जो है, भारत का पहला साउंडिंग रॉकेट था, उसका नाम था नाइकी अपाचे, ठीक है। नाइकी अपाचे जो है भारत का पहला साउंडिंग रॉकेट है, जिसको हमने क्या है सैटेलाइट के तौर के शुरुआती दौर में, जब हमने सैटेलाइट नहीं बनाया था तो उसे क्या है हमने छोड़ा था, ठीक है। तो यहाँ पे नाइकी अपाचे का आपको नाम याद होना चाहिए, ठीक ठीक है। बाकी रोहिणी, भास्कर है ना, ये तो क्या है शुरुआती में प्रायोगिक सैटेलाइट है। 1970 के दशक में हमने बहुत सारे प्रायोगिक सैटेलाइट छोड़े थे, जैसे कि ये रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट था, ठीक है, Bhaskar. S L V three हमारा पहला लॉन्चिंग व्हीकल था जिसे हमने 1979 में छोड़ा था, ठीक है। तो साउंडिंग रॉकेट याद रखिएगा, नाइकी अपाचे एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक। यहाँ से हमने अपने अंतरिक्ष के दौर में पहला कदम रखा था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आईसीबीएम का परास है। आईसीबीएम जो सैटेलाइट है ये basically intercontinental ballistic missile है। तो इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल में हम देखते हैं एक हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार पाँच सौ या उससे अधिक। तो देखो आईसीबीएम को जब भी याद रखेंगे तो मैं यहाँ पे आपको एक पॉइंट बताता हूँ कि जो मिसाइल दो प्रकार के होते हैं, मैंने बताया था, एक होता है, अ, क्रूज मिसाइल, दूसरा होता है बैलिस्टिक मिसाइल, उसके अटैकिंग मोड के आधार पर, ठीक। तो बैलिस्टिक मिसाइल ऐसा होता है। तो यहाँ इंटरकॉन्टिनेंटल मतलब अंतर महाद्वीपीय, तो दो महाद्वीप के बीच में, जैसे जितने महाद्वीप हैं सात महाद्वीपों में, एशिया, यूरोप, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया वगैरह हो रहा है ना, तो आपका एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप तक अगर हम ट्रेवल करेंगे तो क्या हज़ार किलोमीटर में जा सकते हैं, क्या नहीं जा सकते, है ना। तो आपको सीधा यहाँ पे समझना है, इसके अलग-अलग रेंज होता है। एक होता है शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल, है ना, जिसमें कि अगर हज़ार किलोमीटर तक की दूरी हो तो S R B M type का short range ballistic missile use करते हैं। उसके बाद देखते हैं M R B M, medium range ballistic missile. Medium range ballistic missile क्या है, एक हज़ार से तीन हज़ार के बीच की दूरी हो तो Medium range ballistic missile use करते हैं। सबके सब बैलिस्टिक हैं, याद रखिएगा, है ना। जैसे कि अग्नि सीरीज वाले अग्नि 1 2 3 4 5 6 मैं बताया था कल की क्लास में, है ना, वैसे ही। तो वैसे एक आता है I R B M, intermediate range ballistic missile, जिसकी दूरी 3000 से 5500 किलोमीटर के बीच की दूरी हो तो क्या यूज करेंगे, I R B M use करेंगे। और जब यहाँ पे आएगा आई सी बी एम तो इसकी दूरी होगी 5500 किलोमीटर से अधिक, तो उस समय हम आई सी बी एम यूज करेंगे, ठीक है। ये सब बैलिस्टिक मिसाइल के प्रकार हैं, ठीक है। इस प्रकार याद रखेंगे तो क्या आंसर हो जाएगा, D is the right answer. Next question move करते हैं। काली 5000 क्या है? क्या एक मिसाइल है, टैंक है, बीम अस्त्र या हेलीकॉप्टर है? देखिए मिसाइल तो नहीं है, टैंक जो है जितने मैंने बताया था महाभारत के जो कैरेक्टर होते हैं, खासकर अर्जुन, भीष्म, कर्ण, ये सब टाइप से नाम वाले क्या हैं आपके, अ, टैंक होते हैं, ठीक है। और मिसाइल को मैंने आपको बता ही चुका है, पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग, आकाश, पांच जो प्रमुख है। उसके बाद कुछ कुछ और भी मिसाइल मैं आपको पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, तो प्रीवियस, अ, क्लास का लेक्चर आप जरूर देख लीजिएगा अगर आप नहीं देख पाए उसे तो, ठीक है। तो यहाँ पे ये दोनों नहीं है। हेलीकॉप्टर जैसे चिनुक होता, ध्रुव होता, वो आपके हेलीकॉप्टर हैं। तो ये क्या है, काली 5000 एक बीम अस्त्र है। जैसे कि जैसे सीएम साहब चलते हैं तो पीछे देखना एक जैमर चलते रहता है, अगर वो जैमर को ऑन कर दोगे तो वहाँ फ़ोन काम नहीं करता है, सिर्फ सैटेलाइट फ़ोन काम करेगा, बाकी फ़ोन काम नहीं करेगा। ऐसा सुरक्षा की दृष्टि से किया जाता है। तो ये बीम अस्त्र भी एक प्रकार का ऐसा, आ, बीम मतलब एक technology का पार्ट है, कम्युनिकेशन technology का पार्ट है, सूचना प्रौद्योगिकी का, जिसमें कि हम क्या करते हैं, दुश्मन देश के कम्युनिकेशन सिस्टम को ध्वस्त कर देते हैं। उसके बाद आपका वास्तविक लोकेशन पता नहीं चल पाता और आसानी से आप क्या करते हैं, दुश्मन को हरा देते हैं। तो काली 5000 को एक्टिव करेंगे तो दुश्मन देश का या उसके आसपास जितने कम्युनिकेशन पार्ट होंगे, गैजेट्स होंगे, इंस्ट्रूमेंट होंगे, वो ख-, जो है काम नहीं करेगा। तो ये क्या हो जाएगा, एक बीम अस्त्र है, तो एक संचार का से रिलेटेड हथियार है कह सकते हैं। तो बीम वेपन है, बीम अस्त्र है, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया 8 का सी। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बराक मिसाइल किस देश से आयात की गई है? तो बराक मिसाइल रशिया, रशिया से हमने बहुत कुछ इंपोर्ट किया है, यूएसए से भी इंपोर्ट किया है, इजराइल से भी किया है, फ्रांस से भी किया है, है ना। तो याद रखिएगा कि इसमें हम देखते हैं जैसे बड़े-बड़े सबमरीन वगैरह हम क्या रशिया से ज़्यादातर लिए हैं, ठीक है, इंपोर्ट किए हैं, और बेसिकली उसे हम लीज पे रखें क्योंकि ब-, बहुत भारी भरकम होता है। यूएसए से भी हमने बहुत सारे रक्षा उत्पाद लिए हैं, फ्रांस से तो हमने राफेल वगैरह भी खरीदा है, 36 राफेल हमने खरीदा है जो अलग-अलग किस्तों में मिल रहा है। तो बराक मिसाइल जो है हमने क्या किया, कहाँ से इस, इस इंपोर्ट किया, इजराइल से किया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसके बाद अगर देखते हैं बराक 8 मिसाइल भी है, इसी का एक एडवांस वर्जन जो भारत और इजराइल के संयुक्त प्रयास से बना है, ठीक है। चलिए next question and last question of today's session, Dhanush missile क्या है?
धनुष मिसाइल क्या है अगर पूछा जाए, क्या ये पृथ्वी वन है? नहीं, पृथ्वी टू है, पृथ्वी थ्री है, सभी है। तो धनुष मिसाइल देखो, धनुष दो प्रकार के हैं डीआरडीओ का, एक वो आर्टिलरी गन है, एक तो आर्टिलरी गन है तो इसमें ऑप्शन दिया नहीं है, तो अब क्या करें, तो याद रखिएगा पृथ्वी वन, जैसे मान लो मोटा मोटा रेंज देखते हैं, ये डेढ़ सौ किलोमीटर है तो सौ जोड़ दो तो दो ढाई सौ किलोमीटर हो जाएगा, और सौ जोड़ दो तो साढ़े तीन सौ किलोमीटर हो जाएगा। मोटा मोटा रेंज है, एक औसत रेंज कह सकते हैं। तो पृथ्वी वन की बात टू थ्री बनाने की जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि उसका अत्याधुनिक या एडवांस वाला वर्जन हम मिसाइल बनाए थे, ठीक है। तो पृथ्वी थ्री मिसाइल जब बनाए थे तो पृथ्वी थ्री मिसाइल को ही हम क्या कह देते हैं, धनुष मिसाइल भी कह देते हैं। तो धनुष मिसाइल वास्तव में क्या है, पृथ्वी थ्री मिसाइल ही है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिएगा। आई होप ये सभी बातें समझे होंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार आपने विज्ञान, प्रौद्योगिकी एवं पर्यावरण से संबंधित बहुत सारे प्रश्न का आप लाभ जरूर उठाए होंगे। अब आने वाले लेक्चर्स में हम जनरल science यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को शामिल करेंगे। आप वो लेक्चर्स का फायदा भी जरूर उठाइएगा ताकि आप एग्जाम में बेहतर स्कोर कर सकें, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में जनरल science के प्रश्नों के साथ। Thank you so much, have a nice day.